इसका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो तो गजब है यार, गजब, ठीक है, गजब है। बाकी जो चार्ट इसका है वो भी बहुत गजब है, फाड़ है उसका चार्ट। चार्ट देख लो, आपको चार्ट से एक और कंफर्मेशन मिल जाएगी कि हाँ इसको आपको बाय करके चलना चाहिए।
तो हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर।
अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा उसको क्लिक कीजिए और साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
दोबारा से आपके लिए एक स्टॉक लेके आया हूँ। करंटली स्टॉक आपका तैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और कंपनी का नाम mrpl है, मैंगलोर रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल लिमिटेड। मेनली इसका काम जो है क्रूड ऑयल को रिफाइन करती है। तो लॉन्ग टर्म में जो बिजनेस है अच्छा नहीं है, राइट। लेकिन ये stock chart of the month हो सकता है, राइट। मतलब चार्ट ऑफ द मंथ कहने का मतलब ये है कि ये स्टॉक नेक्स्ट टू दो या तीन महीने के लिए एक अच्छा चार्ट मुझे लग रहा है। इसी वजह से मुझे लगता है कि नेक्स्ट टू मंथ के लिए आप इसमें स्विंग ट्रेड आप बना सकते हो। इस वीडियो का पर्पस सिर्फ यही है, मे बी ये मल्टी बैगर हो सकता है, I am not sure about it, but कुछ चार्ट मैं आपको दिखलाऊंगा टेक्निकल्स, जिससे आपको शायद बिलीव हो सकता है कि हाँ ये हो सकता है। अगर आप सॉर्ट ऑफ थोड़ा रिस्क इसमें लेते हो, साथ में अगर थोड़ा थोड़ा आप रिस्क के साथ कैलकुलेटिव रिस्क लेते हो, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखना, इसके शेयर करूँगा पी एंड एल, टेक्निकल चार्ट और शेयर होल्डिंग पैटर्न, जिससे मतलब पता चलेगा कि हमें स्टॉक को मल्टी बैगर हो सकता है। अगर आप, अगर आपने ये स्टॉक होल्ड करा हुआ है तो आपको क्या प्रॉफिट बुक करना चाहिए या आपको एवरेज आउट करना चाहिए, तो प्लीज़ देख लीजिए एक बार। अगर चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। वीडियो को अंत तक देखने जा, देख कर जाना, ठीक है, तभी कुछ समझ आएगा। अगर बीच में स्किप करते हुए देखोगे तो कुछ समझ नहीं आने वाला बाबा, ठीक है। तो भाई देखो, मार्केट कैप कंपनी का काफ़ी अच्छा है, सत्तावन सत्तावन के करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, सत्तावन सत्तावन के आसपास। करंट प्राइस बत्तीस रुपये के आसपास चल रहा है, ठीक है, बत्तीस अस्सी पैसे। लो है बीस रुपये, हाई है फोर्टी नाइन रुपीज़। तो ऑलमोस्ट अपना ये फिफ्टी परसेंट के आसपास ट्रेड कर रहा है, मतलब मिड में ट्रेड कर रहा है एकदम। और दोस्तों बोलना चाहूँगा, कंपनी डिविडेंड यील्ड इसका ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से फोर टू फाइव परसेंट है, ठीक है। तो कंपनी एक डिविडेंड पेइंग कंपनी है, इसमें ये पता नहीं क्यों शो नहीं करता है स्क्रीनर पे, लेकिन ये डिविडेंड पे कर रही है। उसका स्क्रीनशॉट अभी आपका मनी रेडिप का लगा दूंगा, देख लेना, ठीक है। तो डिविडेंड पेइंग कंपनी अगर आपके पास स्टॉक है तो आपको अच्छा खासा डिविडेंड इसमें मिल रहा होगा। बेसिकली इसमें अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न्स का देखोगे ना, तो इसमें पब्लिक बिल्कुल भी नहीं है। ऑलमोस्ट 88% होल्डिंग प्रमोटर्स ने होल्ड करा हुआ है, मतलब 88% होल्डिंग सिर्फ प्रमोटर्स ने होल्ड कर रखा है और मात्र 5% जनरल पब्लिक है इसमें, ठीक है। तो मतलब प्रमोटर्स 88% है स्टॉक में। तो देखो अभी आप आगे देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें क्या क्या और अच्छी चीज़ें हैं। चलो आपको प्रॉस अगर देखोगे, कॉन्स देखोगे तो, आ, तो दोस्तों कंपनी अभी आपको जैसे पता है अंडर वैल्यूड है,
कंपनी बुक्स के काफ़ी नीचे ट्रेड कर रही है। एक अच्छी बात है कि बुक्स से काफ़ी नीचे ट्रेड कर रही है, तो अगर आप इस रेट में बाय करते हो तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट हो सकता है, लेकिन मैं इस रेट में बाय करने की सलाह बिल्कुल नहीं दूंगा। मेरा प्राइस करने का जो प्राइस रेंज थोड़ा अलग है होगा, तो हम उस प्राइस का आने का वेट करेंगे और डेफिनेटली वो प्राइस पंद्रह बीस दिन में या एक महीने के अंदर आएगा, हमें उसका वेट करना पड़ेगा। और स्टॉक ने पूरा ग्रोथ दिखाई है, इसलिए ये स्टॉक आपका मेरे ख्याल से दो सौ रुपये से आज तैंतीस रुपये ट्रेड कर रहा है। मे बी दो सौ रुपये से हाई इसका हाई होगा, वो अभी हम चार्ट में देख लेंगे कितना हाई है। तो अब आगे लेके चलते हैं इसके प्रॉफिट की तरफ। तो दोस्तों प्रॉफिट मैं आपको पहले क्वार्टरली प्रॉफिट दिखाया था। इसने लास्ट क्वार्टर में, मतलब इस क्वार्टर सितंबर क्वार्टर में एक अच्छे प्रॉफिट शो करे हैं, ठीक है। सितंबर क्वार्टर आपको दिख रहा होगा, तो इसमें सितंबर क्वार्टर में इसने जो नेट प्रॉफिट है उसमें सैंतीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट शो किया है। एक बड़ी बात है, कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी थी, देख सकते हो लास्ट छः सात क्वार्टर से लॉस हो रहा था इसको, लेकिन इस क्वार्टर में इसने सैंतीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट दिया, एक अपने में एक बड़ी बात है। और देख सकते हो इसका जो अर्निंग पर शेयर है, पहले वो कितना नेगेटिव था, आपको दिख रहा होगा। अर्निंग पर शेयर पहले ईपीएस वो पहले नेगेटिव में था और अब वो पॉजिटिव में आ चुका है। तो एक पॉजिटिव प्लस पॉइंट इसमें ये है कि कंपनी पहले लॉस मेकिंग थी, right now it having a good profit almost thirty seven crore और earning per share is too good और अर्निंग पर शेयर भी अच्छा है। और मेरे हिसाब से इसकी स्टोरी टर्न अराउंड हो सकती है। कंपनी प्रॉफिटेबल है ओनली क्वार्टर बेसिस में। इस क्वार्टर में प्रॉफिट आया है इसको, अब नेक्स्ट क्वार्टर में प्रॉफिट आ सकता है, ये इसको देखना होगा, मे भी आ सकता है, क्योंकि अगर इस क्वार्टर में प्रॉफिट आया तो डेफिनेटली नेक्स्ट क्वार्टर में भी आएगा ना, ऑब्वियसली बात है। लेकिन, लेकिन जो ईयरली प्रॉफिट है आपको पता है कंपनी का लास्ट ईयर इसको लास्ट ईयर इसको सत्ताईस सौ करोड़ के आसपास का लॉस था, ठीक है। तो ईयरली टू ईयरली बेसिस में कंपनी लॉस में है, लेकिन लास्ट क्वार्टर के प्रॉफिट इसके अच्छा है, बत्तीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है। तो अब ये आप में छोड़ता हूँ कि आपको क्या लगता है ये कंपनी मेरे हिसाब से पैसा लगाना इसमें ठीक रहेगा, वो किस प्राइस में पैसा लगाना चाहिए मैं आपको भी बताऊंगा, आपको उस प्राइस में एंट्री करना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो इस क्वार्टर में प्रॉफिट आया इसको, लेकिन ईयरली टू ईयरली बेसिस अभी भी नेगेटिव में है, वो हो गई ऑब्वियसली बात है। अब मैं इसको दिखाता हूँ आपके, इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाता हूँ। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में दोस्तों देख सकते हो, तो यार दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देख सकते हो कि प्रमोटर्स ने ऑलमोस्ट 89% की होल्डिंग कर रखी है, 88.58, और प्रमोटर्स ने एक रुपये का शेयर प्लेज नहीं करा हुआ है। मजे वाली बात यही है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि eighty, eighty nine percent promoters इस कंपनी को होल्ड कर रहे हैं शेयर को। तो यार कुछ ना कुछ तो बात होगी स्टॉक में, तभी प्रमोटर्स 89% इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं। वो स्टॉक को वरना बेच क्यों नहीं देते कि स्टॉक अपना चार सौ रुपये का हाई लगाने के बाद भी तैंतीस रुपये आ गया, फिर भी प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग एक रुपये की होल्डिंग इसमें नहीं बेच रहे, क्यों? और ये स्टॉक प्लेस बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी में कुछ रिटर्न ग्रोथ होगी जो सिर्फ प्रमोटर्स को नज़र आई है, हमें नज़र नहीं आ पा रही है। हिसाब से भाई इसमें आप बैट बना सकते हो। प्रमोटर्स की होल्डिंग साफ बता रही है कि ये कंपनी आगे फ्यूचर में रॉकेट हो सकती है। और मेरा चार्ट पैटर्न भी इसमें कुछ मुझे ये संकेत दे रहा है कि हाँ, जो लास्ट टाइम का हाई लगा था, ऑल टाइम हाई, वो ब्रेक हो सकता है, हो सकता है। मैं कंडीशन अप्लाई करवा देता हूँ, हो सकता है। अब हो होगा कैसे, उसके लिए मैं आपको चार्ट में लेके चलूँगा, तरीका बताऊँगा कि आपको कब प्रॉफिट बुक करना है, ठीक है। और डी I S की होल्डिंग भी इसमें ऑलमोस्ट तीन, तीन परसेंट के आसपास है, और एफ I I S भी देख सकते हो आधा परसेंट इसमें होल्ड करते हैं, मतलब ऑलमोस्ट ninety three percent, ninety three percent बड़े लोगों का इसका बड़े लोगों का पैसा इसमें है, इंक्लूडिंग प्रमोटर्स। बाकी मात्र एट परसेंट जनरल पब्लिक इसमें या सेवन परसेंट के आसपास जनरल पब्लिक इसमें है। भाई मेरे हिसाब से आपका पैसा इसमें सेफ रहेगा। आप डेफिनेटली इसमें कुछ ना कुछ पैसा लगा लीजिए, पाँच हज़ार रुपये लगा लो या तीन हज़ार रुपये लगा लो, लेकिन इस स्टॉक में डेफिनेटली आप तीन से पाँच हज़ार रुपये लगा सकते हो, ठीक है। और जो स्टॉप लॉस मैं आपको बतलाऊंगा उस स्टॉप लॉस अगर आता है तो आप उसमें कट कर देना, वेट मत करना कि ये कि ये वहाँ से बाउंस करेगा। उस स्टॉप लॉस को कट करते ही पोजीशन एग्जिट। और अगर दोबारा मौका मिलता है उस प्राइस में एंट्री करने का, जिस प्राइस में मैं बोलूँगा आपको, डेफिनेटली एंट्री करना, स्टॉप लॉस लगाना और टारगेट के लिए वेट करना, जो टारगेट मैं आपको दूंगा अभी, ठीक है। टारगेट का देखो, जो टारगेट मैं आपको दूंगा ये on the basis of chart दे रहा हूँ, ठीक है। मैं आपको पहले छोटा टारगेट दूंगा, छोटे टारगेट में आपको पहले प्रॉफिट बुक करना है थोड़ा बहुत, ठीक है, जितना आप कर सकते हो। अगर आपने मान लीजिए जो भी लगाया तो आप अपना sixty percent seventy percent profit वहाँ बुक करो। उसके बाद फाइनल टारगेट के लिए हम वेट करते हैं, अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हैं, ठीक है। स्टॉप लॉस ट्रेल का तरीका मैं अभी अभी वीडियो के लास्ट में आपको थोड़ा समझाऊंगा कि स्टॉप लॉस ट्रेलिंग कैसे की जाती है। छोटा सा एक एग्जांपल दूंगा, उससे आपको समझ आ जाएगा कि आप स्टॉप लॉस ट्रेल कैसे कर सकते हो। तो भाई ओवरऑल स्टोरी स्टॉक के मैं बता देता हूँ। कंपनी लॉस मेकिंग है, लेकिन लास्ट क्वार्टर के प्रॉफिट अच्छे आए, तो डेफिनेटली एक टर्न अराउंड स्टोरी हो सकती है। और mrpl में जैसे आपको पता है कि हाल फिलहाल में अगस्त के न्यूज़ की आई है कि इसका जो फंड रेजिंग है वो अप्रूव हो चुका है, और साथ में आप बोल सकते हो कि मैनेजमेंट में कुछ चेंजेस किए गए मैंने, और इसका प्रॉफिट भी आ रहा है, और भाई इसमें मैनेजमेंट भी अच्छा है, और साथ में इसका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो तो गजब है यार, गजब, ठीक है, गजब है। बाकी जो चार्ट इसका है वो भी बहुत गजब है, फाड़ है उसका चार्ट। चार्ट देख लो, आपको चार्ट से एक और कंफर्मेशन मिल जाएगी कि हाँ इसको आपको बाय करके चलना चाहिए विद स्टॉप लॉस, जो अभी आपको मैं बतलाऊंगा, टारगेट भी बतलाऊंगा। टारगेट के लिए भी आप वीडियो को अंत तक देखो, कुछ भी समझ आ रहा है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करना ना भूलना। और अब लेके चलता हूँ आपको चार्ट की तरफ। तो यार मैंने चार्ट खोला हुआ है आपका mrpl का, तो देख सकते हो मैंने कुछ इसमें लाइन भी ड्रॉ करी है, आप देख सकते हो मैंने छोटी सी लाइन ड्रॉ करी है, इसमें एक ब्रेकआउट हुआ है इसका, ये डेली चार्ट है हमारा, तो ये लाइन देख सकते हो,
ठीक है, ये इस, इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया है और जब से ये ब्रेकआउट हुआ है, ये स्टॉक रॉकेट है, रॉकेट मतलब ऊपर भाग रहा है। तो अब क्वेश्चन आता है कि हमें इसको बाय कैसे करना है। तो देखो मैंने आपके लिए सिंपल कर दिया है बहुत। तो मैंने लाइन स्ट्रोक करी है कुछ, तो आप देख सकते हैं प्राइस होगा ये है उनतीस रुपये तीस रुपये के आसपास। तो आप तीस रुपये से लेके साढ़े तीस रुपये के आसपास इसमें आराम से एंट्री कर सकते हो, आराम से, ठीक है। अगर फ्यूचर में एक महीने दो महीने लग सकता है, तीन महीने भी लग सकता है, ठीक है। अगर आपको तीस रुपये में स्टॉक कभी भी दिखता है, लपक लेना, स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो। ये जो स्विंग आपको दिख रहा है लास्ट, ठीक है, ये स्विंग, ये लास्ट स्विंग आप अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो, जो निकल के आता है मेरे ख्याल से चौबीस रुपये या पच्चीस रुपये के आसपास। तो मतलब चौबीस रुपये पच्चीस रुपये के आसपास का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। तीस रुपये में बाय कर सकते हो और आराम से ही आपको चालीस रुपये तो आराम से आपको दिखा सकता है स्टॉक। चालीस चालीस तक तो मुझे इसका नज़र आ रहा है, स्टॉक आराम से जा सकता है, ट्रैवल कर सकता है, ठीक है। तो चालीस के ऊपर क्या होगा वो एक विचार वाला क्वेश्चन है कि हमें वहाँ क्या करना है। तो सबसे पहले हम चालीस पैंतालीस पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। जो रूल कहता है, थंब रूल यही है कि थोड़ा प्रॉफिट अंदर करो, जेब में अंदर करो भाई, ठीक है। मार्केट है, कुछ नहीं पता क्या हो सकता है। तो वहाँ प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। प्रॉफिट बुकिंग करते ही सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट जो करना करो। अगर आपने मान लो कि मान लो अगर फोर्टी टू चले जाता है, जाने के बाद स्टॉक का दोबारा नीचे आता है, तो आप अपना कॉस्ट स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो, कॉस्ट टू कॉस्ट लगा लो, एटलीस्ट आपको लॉस ना हो। मेरा मोटो ये है कि आपको लॉस ना हो बस, ठीक है। आप अपना stop loss cost to cost लगा लो, या फिर आप, मैंने जैसे लास्ट वीडियो में बताया था, आप स्विंग्स का यूज़ करो, ठीक है। आप स्विंग्स का यूज़ करो, स्विंग्स पे आप अपने स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाओ। जैसे ये स्टॉक अगर ऊपर गया, ठीक है, ये नीचे आया, ये ऊपर गया, ठीक है, ये दोबारा नीचे आएगा, फिर दोबारा ऊपर जाएगा, फिर दोबारा नीचे आएगा, फिर दोबारा ऊपर जाएगा। तो देखते स्विंग्स बना रहा है, एक स्विंग, दो स्विंग, तीन स्विंग, चार स्विंग। तो आप अपना स्टॉप लॉस इस चार चौथे स्विंग में लगा सकते हो, मतलब स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो। आपका जो स्टॉप पहले चौबीस रुपये पच्चीस रुपये के आसपास था, अब वो जाके आपका पैंतीस रुपये के आसपास हो गया। तो मतलब आप अभी भी पाँच रुपये के प्रॉफिट में हो। तो आप इस तरीके से अपने स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो। और इसी तरीके से मल्टी बैगर स्टॉक फाइंड आउट होते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मल्टी बैगर स्टॉक कैसे निकलते हैं। अबे भाई, मल्टी बैगर स्टॉक ऐसे ही निकलते हैं। अब मैं वो, अब मैंने ये बोल दिया, किसी ने बोल दिया कि मार्केट यहाँ से पच्चीस हज़ार जाएगी निफ्टी, वो डेफिनेटली जानी है निफ्टी को पच्चीस हज़ार, निफ्टी जाएगी पच्चीस हज़ार, वो सबको पता है, लेकिन उसको जाने में कम से कम बीस से पच्चीस साल भी लग सकता है, ठीक है। टाइम पीरियड भी तो देखो, क्या उस टाइम पीरियड में तुम जिंदा रहोगे, ठीक है, उतना पेशेंस है तुम्हारे पास। और, और जिस कंपनी में तुम ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, जिस ब्रोकरेज हाउस में आप ट्रेड कर रहे हो, वो कंपनी तब तक रहेगी मार्केट में, कहीं आपका पोपट बना के आपको निकल जाए, आपका पैसा पूरा माल लेके उड़ जाए।
समझ गए ना मैं क्या कह रहा हूँ? बहुत सारी कंपनियाँ पास में हुई है, मेरे साथ भी हुआ है, राइट। इसलिए, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अगर मल्टी बैगर फाइंड आउट करना है तो आपको अपने स्विंग्स में स्टॉप लॉस ट्रेल करना पड़ेगा, ठीक है। स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं करोगे तो भाई फिर वही है, फिर अंत में फिर आप बोलोगे यार ये तो लॉस हो गया, क्या बता रहे हो सर आप तो कुछ भी नहीं है, ऐसा है वैसा है, ठीक है। स्टॉप लॉस ट्रेल करना सीखो, उसके बिना कुछ नहीं है, राइट। बस ये चीज़ है, मैं ये कहना चाहता हूँ। मेरे हिसाब से आप बाय करके चल सकते हो, स्टॉक अच्छा है, प्रॉफिट अच्छे से कर रहा है लास्ट क्वार्टर में, तीस में बाय कर सकती हो, स्टॉप लॉस लगाओ पच्चीस रुपये, टारगेट रहेगा बयालीस रुपये, पैंतालीस रुपये, फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट रहेगा आपका पचपन रुपये, और फाइनल टारगेट आपको पता ही है जब उसके ऊपर क्लोज करेगा तब हम उसके लिए वेट करते हैं। और जो भी चीज़ करोगे स्टॉप लॉस ट्रेलिंग के साथ करोगे, ठीक है भाई। चलो मिलता हूँ फिर आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out. Video में लाइक और शेयर पक्का करके जाना, कुछ भी कमेंट है नीचे कमेंट कर सकते हो, डेफिनेटली मैं रिप्लाई कर दूंगा। कुछ पूछना है तो पूछ लो, ठीक है। चलो बाय।
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.